नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से कॉलर वाले ब्लाउज की Cutting and Stitching. तो देखिए, जब हम कॉलर वाले ब्लाउज बनाते हैं तो सबसे पहले हम चेस्ट और शोल्डर का नाप लेना है। तो इसकी जो चेस्ट है वो बत्तीस है और शोल्डर है वो है चौदह इंच, कमर है इसकी सत्ताईस और बाजू है चार इंच की और दस इंच की मोरी है। जो ब्लाउज की लंबाई है वो है तेरह इंच। तो देखिए, सबसे पहले हम कपड़े को देखेंगे, कपड़ा हमारा किस तरीके से है। तो देखिए, यहाँ पे हमारे जो कपड़े की जो चौड़ाई है वो काफ़ी है इस तरीके से। तो अगर आप चाहें तो इसमें आगे और पीछे के दोनों पल्लर भी निकाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो पहले पीछे का फिर आगे का निकाल लें। कपड़े को हमें पहले देखना है कि लंबाई कितनी है। देखिए, पीछे का जो हमारा पल्लर है वो तेरह इंच का है यहाँ पे, और डेढ़ इंच हमें आगे के पल्लर में चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसको हमें ऐसे करना है, छोटा बड़ा इस तरीके से। एक इंच होगा तो भी चलेगा, जैसे आगे की साइड एक इंच बड़ा होना चाहिए। तो पीछे का पल्लर हम यहाँ पे चौदह इंच का रखेंगे और चेस्ट हमारी बत्तीस है तो सोलह इंच पे हम एक निशान लगा लेंगे यहाँ पे। उसके बाद तीन इंच लेंगे सिलाई के लिए। अब ये हमारी चेस्ट हो गई, ये हमारी गुंजाइश हो गई। अब करते हैं Cutting. अब देखिए, हम इसको ऐसे करेंगे। अब देखिए, जैसे हमारे शोल्डर चौदह इंच के हैं तो हम यहाँ पे सात इंच लेंगे। आरूमल लेंगे वो भी सात इंच लेंगे। अब देखिए, हमें यहाँ पे लेना है पौन इंच, एक इंच से थोड़ा सा कम, इस तरीके से। इस तरीके से Cutting ज़रूरी है, नहीं तो आपके यहाँ पे शोल्डर खिंचे खिंचे से रहेंगे, टाइट हो जाएंगे। अब देखिए, हमें यहाँ पे गोलाई का ऐसे निशान लगाना है। अब इसमें हम पीछे का पल्लर निकाल लेंगे। अब आगे का पल्लर है, इसको ऐसे रखना है। तो यहाँ पे हम गले की चौड़ाई लेंगे, वो दो इंच की लेंगे। गले की लंबाई यहाँ पे छः इंच, छः इंच की लंबाई। अब हमने चौखुटा निशान बना लिया। अब इसमें हम इस तरीके से बी शेप देंगे गले में, देखिए इस तरीके से। कॉलर वाले ब्लाउज में यही गला अच्छा लगता है। अब आधा इंच हम यहाँ पे इस तरीके से आरूमल की Cutting कर लेंगे, यहीं तक झोल ना आए। देखिए, आधा इंच इस तरीके से। अब यहाँ पे जुड़ा हुआ है तो इसको अलग। अब इसके बाद हम यहाँ पे टक्स का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हम टक्स का निशान लगाएंगे, वो लगाएंगे नौ इंच पे। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे, तो आठ इंच हमारा फिटिंग का कपड़ा है। तो हमारी यहाँ पे प्लेट आएगी वो चार इंच पे आएगी इस तरीके से। दो इंच दूर रखेंगे हम यहाँ पे। अब इस तरीके से हम यहाँ पे प्लेटें डालेंगे। तो पहले कैंची का कट लगा लें।
अब हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए इस तरीके से हम अगर चौड़ाई देखें तो यहाँ पे चौड़ाई काफ़ी बहुत कम है कपड़े की। देखिए इस तरीके से देखेंगे तो चौड़ाई यहाँ पे चौदह इंच है। तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे करके डबल करेंगे इस तरीके। डबल करने के बाद अब हम यहाँ पे लेंगे, देखिए जैसे ये हमारे आरूमल है तो इसको हमें देखना है कितना है, कितना कपड़ा चाहिए हमें। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे इस तरीके से, तो नौ इंच आ रहा है। तो हम कपड़े की जो चौड़ाई रखेंगे वो अठारह इंच की ले लेंगे। अब इसके बाद हम इसको ऐसे डबल करेंगे। अब जैसे हमें बाजू की लंबाई चार इंच की चाहिए तो हम यहाँ पे कपड़े की जो लंबाई रखेंगे वो साढ़े पाँच इंच लेंगे। डेढ़ इंच हम भी यहाँ पे लेंगे, ये हमारा डेढ़ इंच सिलाई के लिए, और फिर यहाँ पे हमारे ये चार इंच की बाजू हो जाएगी। एक इंच अंदर के साइड जाएगा, आधा इंच यहाँ पे जाएगा। तो डेढ़ इंच हमें पहले लेना तुरपाई के लिए, ये हमने तुरपाई के लिए लिया है। और बाकी जो कपड़ा है उसको काट लें। अब हम बाजू की Cutting करेंगे। तो देखिए यहाँ पे लेंगे हम दो इंच, इसको देखिए ऐसे ऊपर की साइड लेके जाना है। अब यहाँ पे हमारी बाजू हो गई। अब मैं आपको इसकी Stitching बताती हूँ। अब देखिए सबसे पहले हम ये प्लेटों को डालेंगे। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे करके आधा इंच लेंगे। यहाँ पे हमें आधा इंच लेना और इसको कम करते हुए उतारेंगे। अब यहाँ पे जो नीचे की प्लेट है ना, यहाँ पे हमें एक इंच लेना है, क्योंकि यहाँ पे हमें अच्छा सा पफ बनाना है। तो एक इंच लेते हुए हम इसको कम करते हुए उतारेंगे। अब यहाँ पे भी हमें आधा इंच लेना है डबल करके, और यहाँ पे भी आधा इंच लेंगे। आरूमल की प्लेट है, इसको भी आधा इंच लेंगे। अब देखिए हमारी ये चारों प्लेटें डल गई। अब इसी तरीके से हम अपने दूसरे पल्लर में डाल लेंगे। अब दूसरी साइड भी हमने प्लेटें डाल ली हैं। अब हमें हुक वाली पट्टी और कांच वाली पट्टी लगानी है। अब देखिए यहाँ पे हमने पट्टी की चौड़ाई ली है वो दो इंच की ली है, और ये पट्टी की चौड़ाई ली है वो डेढ़ इंच है। कांच वाली पट्टी हम दो इंच की डबल करके बनाएंगे इस तरीके से। ये हमारा सीधा है, सीधे के ऊपर हम ये पट्टी को रखेंगे। अब ये हमारी हुक वाली पट्टी है, इसको अंदर की साइड दबा देंगे।
अब देखिए हमारे यहाँ पे हुक वाली और काज वाली पट्टी दोनों तैयार है। अब हमें क्या करना है, एक गले में पट्टी लगानी है। तो इसके लिए हमें एक चौकुटा कपड़ा लेना है। अब देखिए पट्टी के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। अब इसके ऊपर आप चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हैं, लेकिन आप इसको तुरपाई कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम यहाँ पे तुरपाई करेंगे। देखिए हमने तुरपाई कर ली है। अब इसी तरीके से हम अपना दूसरा गला तैयार करेंगे। अब देखिए इस तरीके से हमारे ये दोनों गले तैयार हो गए। अब हम क्या करेंगे, पीछे की साइड डिजाइन बनाएंगे। अब इसको हमें डबल करके एक कैंची का कट लगाना है बीच में। अगर आप चाहें तो इसमें सिंपल भी इस तरीके से रख सकते हैं। तो अभी मैंने जो दो तीन कॉलर वाले ब्लाउज बताए हैं ना, तो उसमें मैंने पीछे डिजाइन नहीं बनाई है, तो इसमें मैं पीछे डिजाइन बना के आपको बताऊंगी। और देखिए मैंने यहाँ पे प्लेटें भी डाल ली है, जो मैंने आपको Cutting में बताई, तो ये प्लेटें डाल ली है, अंदर की साइड एक पट्टी भी यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब देखिए हम यहाँ पे बीच में निशान बना लेंगे। अब देखिए जितना हमें पीछे का गला बनाना है उतना हम बुकरम लेंगे। तो हम यहाँ पे इस तरीके से आधा इंच छोड़ के या एक इंच छोड़ के हम यहाँ पे निशान बनाएंगे। हमें इतना बुकरम चाहिए।
अब देखिए हमारे यहाँ पे बुकरम की जो चौड़ाई है वो सात इंच है और यहाँ पे लंबाई है वो साढ़े सात इंच है। अब इसको हम ऐसे करके डबल करेंगे। यहाँ पे हम कोई भी डिज़ाइन बना लेंगे। वैसे इस तरीके का गला ही अच्छा लगता है। अब इसके लिए हम एक चौकुटा कपड़ा लेंगे और सिलाई लगा लेंगे पहले। अब इसको डबल करके हम बीच में ऐसे निशान बना लेंगे। अब हमारे यहाँ पे निशान बना हुआ है ना ये बीच का, इसके ऊपर हम इसको रखेंगे इस तरीके से और यहाँ पे हमें एक इंच छोड़ना है। देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे एक या डेढ़ इंच छोड़ेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे एक इंच छोड़ा है। इसको हमें बराबर बीच में अच्छे से रखना है। अब ये बीच के कपड़े को काट के इसको अंदर की साइड दबा देंगे। अब देखिए पीछे की साइड हमने डिज़ाइन बना लिया है और हम यहाँ पे तुरपाई करेंगे और ये सिलाई को हटा देंगे। अब हम इसमें आगे के पल्लर जोड़ेंगे। तो यहाँ से हमें शोल्डर से इस तरीके से इसको जोड़ना है और जैसा हमारा एक Cutting है ना उसी पे हमें सिलाई लगानी। अब हम यहाँ पे लगा लेंगे फिटिंग की सिलाई। तो अभी तो हमें एक सिंपल सी सिलाई लगानी है। अब देखिए हमें यहाँ से चेस्ट का नाप लेना है। तो जैसे हमारी बत्तीस चेस्ट है तो देखिए यहाँ पे सोलह इंच आ रहा है। अब कमर का नाप लेंगे। तो यहाँ से जो हमारी हुक वाली पट्टी है यहाँ से हम इस तरीके से इसको जैसे हमारी सत्ताईस कमर है तो ये बराबर आ रही है। तो अब हमें क्या करना है कि जो हमारा ये कपड़ा है इसको अंदर की साइड दबा के तुरपाई कर लेंगे, तो वो हम आराम से कर सकते हैं इस तरीके से। अगर आप चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हैं। और पीछे की साइड हमने ये सिलाई लगाई है तो यहाँ पे भी हम तुरपाई करेंगे और सिलाई को हटा देंगे। अब मैं आपको इसमें कॉलर लगा के और बताती हूँ। अब देखिए हमारा यहाँ पे जो बीच का निशान है ना, तो यहाँ से हमें ऐसे करके देखना है कैसे लगाना है। तो देखिए यहाँ पे हम इंची टेप को ऐसे रखेंगे कि हमें कितना आगे की साइड रखना है, तो हमें तीन इंच रखना है आगे की साइड। तो यहाँ से हमें ऐसे इसको नापेंगे कि हमें कितनी बुकरम चाहिए। ग्यारह इंच चाहिए हमें लंबाई में बुकरम। अब देखिए हमें लंबाई में ग्यारह इंच की बुकरम चाहिए और एक इंच हमें यहाँ पे इस तरीके से लंबाई लेनी है। मान के चलिए ये हमारी चौड़ाई है ग्यारह इंच की और एक इंच हम यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे। ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी है हमें बुकरम की, ज़्यादा ज़्यादा सवा इंच, एक इंच से थोड़ा सा ज़्यादा। अब देखिए हम इसको थोड़ा सा शेप में इस तरीके से Cutting करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा इस तरीके से। बाकी आप चाहें तो सीधा भी लगा सकते हैं। अब कपड़े के ऊपर हमें ऐसे बुकरम रखनी है और सिलाई लगानी है। अब एक और पट्टी लेंगे और इसको बुकरम वाली जो पट्टी है उसको ऐसे करके रखना है हमें, और बुकरम के नीचे हमें सिलाई लगानी है यहाँ पे। जैसे हमारी बुकरम की Cutting है ना, उसी के बराबर हमें सिलाई लगानी है। अब हमें कैंची के कट लगाने हैं। जब हम इसको सीधा करेंगे तो झोल नहीं आएगी। अब इसको डबल करके हम इसे ऐसे करके बीच में निशान बना लेंगे। अब देखिए जैसे हमारा कॉलर है तो ये बीच का जो निशान है इसको ऐसे दोनों निशानों को हम बराबर मिलाएंगे इस तरीके से।
अब जब हम नीचे की साइड सिलाई लगाएंगे तो देखिए दूसरी पट्टी को भी हम इस तरीके से नापेंगे और यहाँ पे ऐसे करके दूसरी साइड है वहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा ये कॉलर भी तैयार हो गया, लग गया है। अब हम इसमें बाजू लगाएंगे। तो जो हमने सिलाई लगाई थी फिटिंग की उसको खोल लेंगे थोड़ा सा आधा इंच। तो देखिए बाजू की जो मोहरी है उस पर मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है किनारे पे। उसके बाद देखिए हमारा ये बीच का जो यहाँ पे सेंटर है, बाजू को डबल करके यहाँ पे एक बीच में निशान बनाएंगे और शोल्डर पे इसको जोड़ेंगे। इस तरीके से क्या है कि जो भी बाजू की जो चौड़ाई का कपड़ा ज़्यादा है वो दोनों साइड बराबर आ जाएगा। देखिए बाजू लगाने के बाद अब जो भी कपड़ा ज़्यादा है उसको काट लेंगे। अब देखिए बाजू की जो मोरी है उसका निशान लगाएंगे। तो जैसे हमारी मोरी है बारह इंच, तो छः इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। जो हमारी फिटिंग की सिलाई है उसमें हम इस तरीके से जोड़ देंगे। अब देखिए हमारी बाजू लग के तैयार है और इसी तरीके से हम अपनी दूसरी बाजू लगाएंगे। अब देखिए अपनी पहली वाली जो मोहरी है उसको हम ऐसे रखेंगे और यहाँ पे हम निशान लगाएंगे और जो हमारी सिलाई है उसमें इसको जोड़ना है। अब देखिए हमारा ब्लाउज बन के तैयार है। अब देखिए हम यहाँ पे काज बनाएंगे और अंदर वाली जो पट्टी है वहाँ पे हमें हुक लगानी है। तो ये बन गया हमारा कॉलर वाला ब्लाउज और इसका जो पीछे का डिजाइन है देखिए इस तरीके से है। तो अगर आप सिंपल बनाना चाहें तो सिंपल भी बना सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।